हेलो my soul family, कैसे हैं आप सब? एंड I hope आप सब अच्छे होंगे, सुरक्षित होंगे और अपना इनर वर्क ज़रूर कर रहे होंगे जहाँ पे भी होंगे। मैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ अपने इस चैनल में। Thank you so much मुझे इतना प्यार देने के लिए and I am very glad कि मैं आपकी किसी भी तरीके से हेल्प कर पाती हूँ, चाहे वो कोई भी स्पिरिचुअल इंफॉर्मेशन शेयर करके हो या फिर टेरो कार्ड रीडिंग के थ्रू। अगर आपने मेरा ये चैनल अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया है तो please like, share and subscribe to the channel. And आप भी मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं अगर आप मुझे कुछ भी बताना चाहते हैं तो। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। और आज का वीडियो है हमारा करंट Energies क्या चल रही हैं और Ascension Symptoms जो हम सभी इस समय फेस कर रहे हैं। लेकिन इस वीडियो में मैं जो कुछ बता रही हूँ ज़रूरी नहीं है सभी के साथ में रेजोनेट करें, क्योंकि सभी अलग-अलग लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस पे इस समय पे हैं। अगर ये आपके साथ रेजोनेट करती हैं तो आप इन एनर्जीज को ले सकते हैं, अगर ये रेजोनेट नहीं करती हैं तो आप इनको let go कर दें, ओके, इनको ना ले। सो, चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सो, सबसे पहले हम शुरू करेंगे Ascension Symptoms के साथ में कि क्या-क्या Ascension Symptoms हैं जो इस समय पे फील हो रहे हैं, जो इस समय पे हम सभी फील कर रहे हैं। उसके बाद जानेंगे कि ये जो असेंशन, Ascension Symptoms हम फील कर रहे हैं ये क्यों फील कर रहे हैं। उसके बाद हम जानेंगे प्लानिटरी ग्रिड सिस्टम के अंदर क्या इस समय पे चेंजेस और चीज़ें हैं जो चल रही हैं, ओके। और लास्ट में हम जानेंगे ऐसी कौन सा कंजक्शन है जो इस समय पे आ रहा है astrological wise, astrology wise, okay, क्या प्लैनेट्स हैं जो इस समय पे हमारे कंजक्ट हो रहे हैं और उसका इफेक्ट हमारे पे क्या चल रहा है। सो बेसिकली लास्ट एक वीक से, अप्रोक्सीमेट एक वीक से, लगभग एक वीक से सोलर एक्टिविटी, Solar Flares बहुत ज़्यादा इस समय पे चल रहे हैं, जिसका इफेक्ट हम पे बहुत ज़्यादा पड़ रहा है। इस वीक के पहले यानी अप्रोक्सीमेट पंद्रह दिन पहले हम सभी के थ्रोट चक्र एक्टिवेशंस चल रहे थे, ओके। बहुत ज़्यादा सर्दी, खांसी, जुकाम था और गला बिल्कुल ही चौक था, ओके, आवाज़ नहीं निकल पा रही थी, कफिंग हो रही थी, ओके। सो थ्रोट चक्र एक्टिवेशंस चल रहे थे हमारे लास्ट पिछले पंद्रह दिन से। इससे पहले जो सोलर एक्टिविटी हुई थी, Solar Flares आना शुरू हुए थे, उस टाइम फ्रेम पे हमारे वो थ्रोट चक्र को एक्टिवेट कर रहे थे, ओके। इस सोलर फ्लेयर से लास्ट एक वीक से जो असेंशन, Ascension Symptoms इस समय हम फील कर रहे हैं वो सबसे पहला है हेडेक्स, बहुत ज़्यादा सर में दर्द, ओके, माइग्रेन्स और बेसिकली लेफ्ट साइड में दर्द, यानी कोई भी एक साइड में ज़्यादा पेन फील हो रहा है। जैसे मेरे केस में मुझे लेफ्ट साइड में ज़्यादा पेन हो रहा है और इतना ज़्यादा इंटेंस पेन है लिटरली कि कल मुझे आ, एक बाम है जो मैं यूज़ करती हूँ, अमृतांजन बाम, वो मैंने लगाया लिटरली। सो काफ़ी ज़्यादा लेफ्ट साइड में पेन था, बहुत ज़्यादा इंटेंस पेन था। नोजिया फील हो रहा है, ओके, और गैस रिलीज कर रहे हैं, यानी कि हो सकता है आप गैस बहुत ज़्यादा पास कर रहे हो, बर्पिंग हो रही हो, यानी डकार जो हम बोलते हैं डकार लेना, ये सब कुछ हो रहा हो, डकार डकार आ रही है, गैस पास हो रही है। और इस समय पे आंखों में दर्द, आंखों में ज़्यादा दर्द फील हो रहा है, बहुत आंखें थकी हुई और हैवीनेस। अगर आप इसको टच भी करेंगे इस एरिया को, आंखों के आसपास के एरिया को, तो यहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा पेन फील हो रहा है। ओके, डिजीनेस फील हो रहा है, यानी कि चक्कर टाइप के आ रहे हैं, आप खड़े हो रहे हैं तो लिटरली गोल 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 चक्कर आ रहे हैं बहुत ज़्यादा। नेक्स्ट जो है वो है हमारा थर्ड आई वाइब्रेशंस और एक्टिवेशंस। इस समय पे हमारे थर्ड आई में एक्टिवेशंस चल रहे हैं। सो बहुत ज़्यादा हो सकता है आपको वहाँ पे वाइब्रेशन फील हो रहे हों, आंखों के बिल्कुल बीच में, यानी फोरहेड के बिल्कुल बीचों बीच जहाँ हमारी थर्ड आई होती है, यहाँ पे हो सकता है आपको बहुत ज़्यादा वाइब्रेशंस बहुत ज़्यादा फील हो रहे हों, एक्टिवेशंस फील हो रहे हों। ओके, सो कुछ एंजल नंबर्स हैं जो बहुत ज़्यादा इस समय पे मुझे दिख रहे हैं, वो एंजल नंबर्स मैं आपको बता देती हूँ। एक है triple four, triple three, triple two, eleven eleven और eleven eleven eleven. Okay, one की सिंक्रोसिटीज बहुत ज़्यादा है। Okay, one one zero, one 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 यानी ट्रिपल वन। सो ये एंजल नंबर्स हैं जो बहुत ज़्यादा इस समय पे मैं देख रही हूँ, जो मुझे दिख रहे हैं, बहुत ज़्यादा सिंक्रोसिटीज इनकी। नेक्स्ट है हमारा क्राउन चक्र में वाइब्रेशंस। सो क्राउन चक्र में भी एक्टिवेशंस चल रहे हैं इस समय पे। क्राउन चक्र में भी आपको हो सकता है वाइब्रेशंस फील हो रहे हों। ओके, नेक्स्ट है आपका सोलर प्लेक्सिक प्लेक्सिस चक्र का एक्टिवेशन। सो सोलर प्लेक्सिस चक्र भी एक्टिवेट हो रहा है, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस फील करना, बहुत ज़्यादा करेज फील करना, मैस्कुलिन एनर्जी में आना कि मुझे ये एक्शन लेना है, ये सब कुछ ज़्यादा फील हो रहा है। बहुत सन वाली एनर्जी है, bright energy, okay, yellow energy. Next है ईयर रिंगिंग, यानी कि कानों में रिंग, कानों में घंटी बजना, लिटरली अचानक से ऐसा फील हो आपके राइट ईयर में या फिर लेफ्ट ईयर में आ, कान में घंटी बज रही है और एकदम गर्म हो जाना, कान का बिल्कुल गर्म हो जाना पूरी तरीके से। और ये जब भी होता है, सो बेसिकली जब ये होता है इसलिए क्योंकि डाउनलोड्स रिसीव हो रहे होते हैं आपको। Okay, so basically ear ring कर रहे हैं, कानों कान जो है वो रिंग कर रहे हैं और पूरी बॉडी में वाइब्रेशंस फील हो रही हैं इस समय पे। एक स्ट्रेंज टाइप का स्वेटिंग हो रहा है, यानी बहुत अजीब सा पसीना आ रहा है, मतलब पूरे दिन भर पसीने ही आ रहे हैं और पसीने का मतलब ये कि स्मेल के साथ पसीना आ रहा है। ओके, फ्रिक्वेंट बाथरूम जाना हो रहा है, यानी बहुत ज़्यादा यूरिन पास करना, स्टूल्स को पास करना बहुत ज़्यादा हो रहा है, यानी फ्रिक्वेंट बाथरूम जाना, ये सब कुछ ज़्यादा हो रहा है। नेक्स्ट है आपका नोजिया फील, जैसे मैंने आपको बताया नोजिया हो सकता है फील हो रहा हो, जैसे कि वॉमिट करना है। ओके, बहुत सारे लोगों को वॉमिटिंग जैसा हो भी रहा है, वॉमिटिंग कर भी रहे हैं वो लोग, और कई लोगों को ऐसा वॉमिट जैसा लग रहा है बट वॉमिटिंग हो नहीं रही है। ओके, नेक्स्ट है डिजीनेस फील होना, जैसे मैंने आपको बताया कि चक्कर आना, ओके, डिजीनेस फील होना। नेक्स्ट लीवर, गॉल ब्लैडर और स्टमक की प्रॉब्लम्स हो सकता है इस समय पे आप फेस कर रहे हो, पेट में दर्द हो रहा है, लीवर में प्रॉब्लम्स हैं, गॉल ब्लैडर्स में प्रॉब्लम्स हैं, ये सब कुछ आपको अचानक में हो रहा हो। अनकॉमन एक्ने, एक्ने का प्रॉब्लम्स, पिंपल्स का प्रॉब्लम अचानक से निकल के आ रहा है इस समय पे। और स्किन में स्किन रैशेज हो रही हैं, ओके, खुजली होना, इरिटेशन होना, ज़्यादातर ये एल्बो जो है हमारा, ओके, यानी कि हमारी कोहनी जो है यहाँ पे आसपास जो है हमारा ज़्यादा खुजली वगैरह हो रही है, क्योंकि यहाँ पे हमारा जो एल्बो चक्र है, नी चक्र हैं, ये एक्टिवेट हो रहे हैं इस समय पे। और लेग्स में बहुत ज़्यादा खुजली, ओके, तो हाथ में और पैरों में दोनों में खुजली बहुत ज़्यादा हो रही है इस समय पे, स्किन रैशेज हो रहे हैं, एलर्जी टाइप की हो रही है। उसके बाद में कॉन्स्टिपेशन और ब्लोटिंग भी इस समय पे हो सकता है आप फील कर रहे हो। ओके, नेक्स्ट कुछ ड्रीम्स थे जो मैं बहुत ज़्यादा इस समय पे देख रही थी। उन ड्रीम्स में जो मैं देख रही थी वो बार बार एग्ज़ाम देना देख रही थी कि कुछ एग्ज़ाम है, उस एग्ज़ाम को मैं दे रही हूँ। ओके, स्कूल देख रही थी, ट्रेन देख रही थी, और ऑफ कोर्स हर एक ड्रीम का मतलब आपका इंडिविजुअल ड्रीम है, सो आपका वो आपसे रिलेटेड है। लेकिन जब भी कोई चीज़ मेरे सपनों में रिपीट हो रही होती है, एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार भी, और मैसेज हायर डायमेंशन से ही आता है कि नहीं आपको इसको डिलीवर करना है, तो मैं आप सभी के साथ उसको एक शेयर करती हूँ। ओके, सो इस ड्रीम में इन लास्ट दो तीन दिनों से जो ड्रीम्स मुझे दिख रहे हैं वो कंटिन्यू एग्जाम से रिलेटेड दिख रहे हैं। ओके, ट्रेन दिख रही है, कोई जर्नी है, यानी कि ट्रेन एक जर्नी को दिखाता है, आपकी लाइफ जर्नी है, जिसमें मुझे मेरे एंसेस्टर्स दिखाई दे रहे हैं। सो आप हो सकता है ड्रीम में अपने एंसेस्टर्स को देख रहे हो इस समय पे। सो इस समय हमारे एंसेस्टर्स क्यों हमें दिखाई दे रहे हैं? बेसिकली वो हमें इस असेंशन प्रोसेस में, इस Solar Flare एक्टिविटी में जो भी चीज़ें चल रही हैं, ओके, हम अभी आगे जानेंगे क्या चीज़ चल रही है, उसमें वो एक्चुअली हमारी हेल्प कर रहे हैं, मदद कर रहे हैं, काइंड ऑफ ब्लेसिंग्स हैं जो वो हमें ब्लेसिंग्स दे रहे हैं। ओके, सो जो पास ऑन हो चुके हैं एंसेस्टर्स, जैसे फॉर एग्जाम्पल मेरे केस में मेरे बाबा, अम्मा, मेरे मम्मी पापा, मेरे फादर मदर, ये सब पास ऑन हो चुके हैं, थ्री डी लेवल पे वो नहीं एग्जिस्ट करते। सो ये सब मुझे सपने में दिखाई दे रहे हैं बहुत ज़्यादा। सो कंटिन्यू स्कूल देखना, स्कूल स्कूल देख रही हूँ, ट्रेन देख रही हूँ, एग्जाम्स देख रही हूँ। बाद में मैं आपको बताऊंगी कौन सा एग्जाम का मतलब क्या था, क्यों एग्जाम देखा जा रहा था। ओके, लेकिन उसके पहले हम जान लेते हैं क्या। नेक्स्ट Ascension Symptom जो इस समय बहुत ज़्यादा फील हो रहा है वो है प्यास लगना। कितना भी पानी पी लो, एंड यूजुअली uh, क्या हो रहा है कि अगर फॉर एग्जांपल आप एक लीटर पानी पीते हैं नॉर्मल डेज में, तो इस समय हो सकता है आप तीन लीटर पानी पी रहे हो, दो लीटर पानी पी रहे हो, तीन लीटर पानी पी रहे हो, लेकिन उसके बाद भी आपकी प्यास नहीं बुझ रही है, आपको फिर भी प्यास लग रही है। यानी कितना भी पानी पी लो आपके होंठ सूख रहे हैं, होंठ फट रहे हैं, ड्राई है आपका माउथ, ओके, सूखा है पड़ा हुआ है, माउथ सूखा है पूरा, और प्यास लग रही है, बहुत ज़्यादा प्यास लग रही है। ओके, नेक्स्ट है कि बॉडी बहुत ज़्यादा थकी हुई है, इतना ज़्यादा टायर्डनेस फील हो रहा है, थकान फील हो रही है, ऐसा लग रहा है सो जाओ, लेकिन जब आप सोने जा रहे हो तो आपको नींद भी नहीं आ रही है। ओके, सो कल मेरे साथ ऐसा हो रहा था लिटरली कि मेरे एक तो सर में इतना ज़्यादा पेन हो रहा था, उसके बाद मेरी बॉडी बहुत ज़्यादा टायर्ड है, लेकिन सोने की कोशिश भी बहुत की लेकिन नींद नहीं आ रही थी। तो सोने की आप कोशिश कर रहे हो लेकिन नींद नहीं आ रही है, बॉडी सोना चाहती है लेकिन सो नहीं पा रहे हो आप। ओके, और जब आप सो के उठ भी रहे हो तो फ्रेश नहीं उठ रहे हो, जैसे आप फ्रेश उठते भी हो तो ऐसे फ्रेश नहीं उठ रहे हो, लिटरली ऐसा लग रहा है बहुत थकान है, अभी भी बॉडी में बहुत ज़्यादा थकान है। ओके, अ, ये कुछ Ascension Symptoms थे जो मेरे को आप सभी के साथ शेयर करने थे। ओके, एंड और कोई Ascension Symptoms, एक मिनट, इस समय पे हो सकता है ऐसा आपको फील हो रहा हो कि लिक्विड ज़्यादा, मुझे लिक्विड ज़्यादा पीना है, पानी ज़्यादा पी रहे हो आप, जूस, दूध, ऐसी चीज़ें ज़्यादा पी रहे हो और भूख नहीं लग रही है। सबसे इम्पोर्टेंट जो इस बार का Ascension सिम्टम है वो है भूख ना लगना, बिल्कुल भी भूख नहीं लग रही है। मेरा खुद के और खुद के केस में ऐसा है कि मेरा पूरा दिन फास्टिंग में जा रहा है, मैं जानबूझ के फास्ट नहीं कर रही हूँ कि जानबूझ के मैं भूखी नहीं रह रही हूँ। लिटरली मैं सुबह उठ रही हूँ, चाय पीती हूँ खाली, और उसके बाद सीधा रात को डिनर है। सो ना ब्रेकफास्ट कर रही हूँ, ना लंच ले रही हूँ, ना इवनिंग में जो मैं लेती थी चीज़ें वो ले रही हूँ, सीधा रात को डिनर, और डिनर भी ज़बरदस्ती खा रही हूँ। ओके, वो भी नहीं खाने का मन कर रहा है। सो भूख नहीं लग रही है इस समय पे। और कल की बातें मैं अपने ट्विन फ्लेम से शेयर कर रही थी, मैंने पूछा कि कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो गई है मेरी फिजिकल बॉडी में, लाइक मुझे भूख नहीं लग रही है, ऐसा है कि भूख नहीं लग रही है, मैं कुछ नहीं खा रही हूँ, लेकिन फिर चक्कर भी आ रहे हैं <laughs> तो कहीं ऐसा तो नहीं कि मेरी बॉडी में आ, कोई प्रॉब्लम हो गई है। सो, हम ऐसे डिस्कस कर रहे थे, बाद में समझ में आया कि एक्चुअली भूख क्यों नहीं लग रही है और डिजीनेस और चक्कर क्यों आ रहे हैं। ओके, सो इस समय पे भूख बिल्कुल नहीं लग रही है एंड कार्बन चीज़ें खाने का मन भी नहीं कर रहा है। लिटरली ऐसा लग रहा है कि ये कार्बन है, बहुत डेंस खाना है, इसको नहीं खाना है। ओके, सो इस समय पे हो सकता है कि आपको बहुत ज़्यादा लिक्विड चीज़ें पीने का मन कर रहा है, लिक्विड चीज़ें जैसे कि जूस हो गए, पानी हो गया, ये सब चीज़ें बहुत ज़्यादा हो सकता है कि <clears throat> आपका मन कर रहा है। दो सॉन्ग्स हैं जो बहुत ज़्यादा मुझे इस समय पे चैनल हो रहे हैं, जिसमें से एक तो मैंने अभी शॉर्ट वीडियो में डाला है, हो सकता है ये रेजोनेट करे आपसे, अगर नहीं रेजोनेट करता तो आप उसको छोड़ सकते हैं। दो गाना बहुत ज़्यादा चैनलिंग हो रहे हैं। पहला गाना है जो कि है पता नहीं किस रूप में आके नारायण मिल जाएंगे। ये गाना इतना ज़्यादा मुझे चैनलिंग हुई है, लिटरली ऑलमोस्ट दस लोगों ने स्टेटस पे डाला है लिटरली मेरे आज कांटेक्ट में जितने हैं। और उसके अलावा मेरे को हर जगह ये यूट्यूब पे, देन उसके बाद फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे, यानी कि बहुत ज़्यादा हद के पार ये चैनलिंग हो रही है इस गाने की। सो मैंने ये डाल दिया एंड I of course इसके पीछे रीज़न है। दूसरा सॉन्ग है एक Ram Siya Ram करके एक सॉन्ग है, वो भी गाना मुझे चैनल हो रहा है, सो आप वो गाना भी सुन सुन सकते हैं। वो भी रिलेटेड टू ट्विन फ्लेम्स ही ऑफ कोर्स, उसमें uh, राम सीता और राधा कृष्ण के बारे में ही है बेसिकली। सो वो सॉन्ग का मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दूंगी, जिनको भी सुनना है आप सुन सकते हैं। ये दो सॉन्ग्स हैं, दोनों सॉन्ग्स के लिंक्स मैं ऐड कर दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। ये दो सॉन्ग्स बहुत ज़्यादा चैनलिंग हो रहे हैं, सो आप सुन सकते हैं। ओके, सो ये कुछ Ascension Symptoms थे। जैसे मैंने आपको बताया कि हम पहले Ascension Symptoms के बारे में बात कर लेते हैं कि कौन-कौन से Ascension Symptoms हैं इस समय पे जो हमें फील हो रहे हैं। नेक्स्ट है इस समय पे बहुत ज़्यादा हीट वेव्स फील हो रही हैं, यानी अचानक से बॉडी में बहुत अचानक बॉडी गर्म हो जाएगी आपकी, गर्मी लगेगी एकदम से, एंड उसके बाद फिर स्वेटिंग होगी और फिर बॉडी शांत हो जाएगी ठंडी, या फिर कभी-कभी बहुत ज़्यादा बॉडी में ठंड लगेगी। ओके, लेकिन गर्मी हीट वेव ज़्यादा फील हो रही है या अचानक बॉडी बहुत ज़्यादा गर्म हो रही है। ओके, नेक्स्ट है कि आपके जितने भी क्रूसिफिकेशन इम्प्लांट्स हैं वो रिमूव हो रहे हैं। इस साल में सारे क्रूसिफिकेशन इम्प्लांट्स हमारे रिमूव हो जाएंगे, ओके, मई के बाद। सो, ये क्रूसिफिकेशन इम्प्लांट्स रिमूव करने वाला ईयर है। ओके, सो क्रूसिफिकेशन इम्प्लांट्स के ऊपर मैंने वैसे अभी तक कोई वीडियो नहीं बनाया है, लेकिन क्रूसिफिकेशन इम्प्लांट्स का मतलब है ये वो इम्प्लांट्स थे जो हमारी फेमिनिन पार्ट में, यानी हमारे लेफ्ट साइड में सारे ये क्रूसिफिकेशन इम्प्लांट्स लगे हुए थे हमारी सेवन एक्सीटोनल लाइन में, जिसको हमें हमारी जो फेमिनिन एनर्जी है उसको क्रूसीफाई किया गया था। ओके, सो सेवन ऐसे, इनको जहोवियन सील्स भी बोला जाता है, सेवन ऐसे एरियाज थे जहाँ पे ये क्रूसिफिकेशन इम्प्लांट्स लगाए गए थे ताकि आप अपनी इनर फेमिनिन एनर्जी से ही दूर रहें, अलग रहें। ओके, uh, इसका फोटो मैं ऐड कर दूंगी इस वीडियो में ताकि आप क्रूसिफिकेशन इम्प्लांट्स देख सके कहाँ कहाँ है। लेकिन आगे आने वाले वीडियोस में हम इसके बारे में बात करेंगे डिटेल से कि क्रूसिफिकेशन इम्प्लांट्स या जहोवियन सील्स किसे कहते हैं। ओके, सो जैसे मैंने आपको बताया इस समय पे एक्सट्रीम एग्जॉशन, एक्सट्रीम थकान फील हो रही है, मन कर रहा है कि चलो सो जाते हैं, बॉडी बहुत ज़्यादा थकी हुई है, लेकिन उसके बावजूद भी आपको नींद नहीं आ रही है। और जो हमारे शोल्डर्स हैं ये इस समय पे बहुत ज़्यादा हैवी फील हो रहा है। यहाँ पे कॉलर बोन्स जो है यहाँ पे एक्टिवेशंस और हैवीनेस सारी फील हो रही है। और टाइम बहुत डिफरेंटली चल रहा है इस समय पे हम सभी के लिए, मतलब एक्सपीरियंस आप टाइम को बहुत डिफरेंटली एक्सपीरियंस कर रहे हैं, यानी बहुत बहुत ऐसा लग रहा है कि जैसे एक दिन जो पूरा चौबीस घंटे का दिन है वो एक घंटे की तरह निकल गया, बहुत फास्ट निकल रहा है। ओके, सो जैसे एक दिन आपको ट्वेंटी फोर आवर्स पता ही नहीं चल रहा है, ऐसा लग रहा है अभी शुरू हुआ अभी खत्म हो गया, एक घंटे की तरह। ओके, और एक हफ्ता एक दिन की तरह निकल रहा है, एक महीना एक ईयर की तरीके से निकल रहा है। सो टाइम बहुत डिफरेंटली हम परसीव कर रहे हैं इस समय पे। और ऐसा बोल सकती हूँ बहुत कुछ हो रहा है इस समय पे हमारे प्लानिटरी लेवल पे भी और बॉडी के अंदर भी, एक रोलर कोस्टर की तरह। ओके, सभी जितने भी सोल्स हैं जो जिनको ये Ascension Symptoms फील हो रहे हैं उनको पता है कि कितना ज़्यादा एक रोलर कोस्टर की तरह इस समय चीज़ें चल रही हैं। लिटरली कभी हेड पेन हो रहा है, ओके, कभी चक्कर आ रहे हैं, कभी भूख ही नहीं लग रही है, नींद नहीं आ रही है, बॉडी थकान इतनी ज़्यादा है कि सोना चाहती है लेकिन सो नहीं पा रही है। ओके, सो बहुत सारी चीज़ें इस समय फील हो रही हैं। नेक्स्ट चीज़ जो है, जो मैंने आपको बताया कि शोल्डर्स में हैवीनेस फील हो रहा है, लिटरली वो इसलिए फील हो रहा है क्योंकि आपके जो अपर विंग्स हैं वो एक्टिवेट हो रहे हैं। जो अपर विंग्स का एरिया है, जो विंग मतलब पंख, ओके, विंग ट्रॉमा है, उसको हम हील कर रहे हैं फाइनली और आपके विंग्स वापस से आ रहे हैं। सो विंग ट्रॉमा क्या है बेसिकली कि आपका जो सिक्स्थ और सेवेंथ चक्र है, यानी आपका मैस्कुलिन और फेमिनिन पार्ट, ओके, आपके अंदर की मैस्कुलिन और फेमिनिन एनर्जी, आपका थर्ड आई और आपका क्राउन चक्र, ये आप एक्टिवेट कर रहे हैं और आप इनको मर्ज कर रहे हैं, मिला रहे हैं। सो आपका, आप विंग्स को वापस से रीबिल्ड कर रहे हैं। विंग्स हमारे लाइट बॉडी में है, ओके। सो ये विंग ट्रॉमा का मतलब है हमारे विंग्स को कट कर दिया गया था लाइट बॉडी में से, यानी जैसे मैंने आपको बताया कि हमारी जो सेवेंथ एक्सीटोनल लाइन है, हमारा जो फीमेल एस्पेक्ट है, वहाँ पे क्रूसिफिकेशन इम्प्लांट्स लगा दिए गए थे और इसके अलावा कुछ ग्रिड्स में ऐसे इम्प्लांट्स लगाए गए थे जिसकी वजह से हम हमारे ही अंदर के इनर फेमिनिन और इनर मैस्कुलिन से सेपरेट थे, ओके, जिसकी वजह से हम इस ट्रॉमा को बार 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 रिप्ले कर रहे थे, आर्टिफिशियल टाइमलाइंस को रन कर रहे थे हमारे थ्री डी पर्सपेक्टिव में, थ्री डी वर्ल्ड में, ओके। सो कार्मिक को मैनिफेस्ट कर रहे थे बजाय ट्विन फ्लेम या सोलमेट रिलेशनशिप को मैनिफेस्ट करने के। सो, इस समय पे बहुत ज़्यादा हैवीनेस फील हो रहा है, जैसे क्योंकि आप अपने ट्विन, अपने ही विंग्स को मैनिफेस्ट कर रहे हैं वापस से, ओके। सो इस समय पे बेसिकली हम हायर डायमेंशन से एनर्जीज को रिसीव भी कर रहे हैं और हमारी बॉडी में से भी चीज़ें बाहर पर्ज आउट भी कर रहे हैं। टू वे हाईवे बना हुआ है हमारा इस समय बॉडी, ओके। सो हम वो चीज़ें पीछे छोड़ रहे हैं जो जो कि हमें जो जो चीज़ हम पीछे छोड़ रहे हैं उसकी वजह से हमें अच्छा नहीं फील हो रहा है, थकान फील हो रही है, ओके, बहुत ज़्यादा इस समय पे एग्जॉशन फील हो रहा है या एनजाइटी फील हो रही है या फिर डर फील हो रहा है। ये जो चीज़ें फील हो रही हैं ये इसलिए क्योंकि आप कुछ चीज़ों को पीछे छोड़ रहे हैं। सो ये पहले तो हमने ये जान लिया कि बहुत ज़्यादा, और अचानक से ऐसा फील होगा, हो सकता है आपको अचानक से रोना फील हो रहा है, अचानक से रोना आ रहा है या फिर अचानक से हंसना आ रहा है। लास्ट दो तीन दिन से कोइंसिडेंटली तो कुछ नहीं हो सकता, लेकिन हाँ दो तीन दिन से ऐसा हो रहा है कि हम बहुत ज़्यादा हंस रहे हैं, ओके, हम एक दूसरे को ही गुदगुदी कर रहे थे, हम एक दूसरे को ही हंसा रहे थे। आज मुझे लिटरली समझ में आया कि क्यों हो रहा था ये सब कुछ, जबकि यूजुअली हमारे बीच में ऐसा होता नहीं है। सो हो सकता है कि आप हंस रहे हो या हो सकता है आप रो रहे हो, ये दोनों ही फॉर्म है रिलीज करने के, ओके। सो आप रिलीज कर रहे हैं, आउट ऑफ द ब्लू आप हंस रहे हैं, आउट ऑफ द ब्लू आप रो रहे हैं, ये रिलीज करने के तरीके हैं।
ओके, सो अब हम शुरू करते हैं इस बात से कि ये सब चीज़ें हमें फील क्यों हो रही हैं। ओके, सबसे पहले तो मैंने आपको बताया कि समय पे Solar Flare एक्टिविटीज़ हैं, वो आ, उनकी वजह से हमें ये चीज़ें फील हो रही हैं। जो Solar Flares आ रहे हैं इस समय में बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग Solar Flares हैं। लास्ट फ्राइडे या सैटरडे से ये Solar Flares कंटिन्यू एक के बाद एक चल रहे हैं और अभी तक चल रहे हैं, जिसकी वजह से हमें ये सब कुछ फील हो रहा है। ओके, नेक्स्ट जो है बहुत ही इम्पोर्टेंट पॉइंट कि हमें भूख क्यों नहीं लग रही है, ओके, या फिर um, हम भूखे क्यों रह रहे हैं या इतना सब कुछ क्या हो रहा है। सो हम इस समय में बहुत कुछ रिलीज कर रहे हैं। ओके, प्लानिटरी ग्रिड सिस्टम में बहुत कुछ रिलीज किया गया है और रिलीज हो रहा है और हमारी बॉडी में से भी बहुत कुछ रिलीज हो रहा है। तो सबसे पहले हम अपने बॉडी पे आ जाते हैं कि हमारी बॉडी में क्या रिलीज हो रहा है। सो बेसिकली जैसा आप सभी को पता है कि हमारा 15 डायमेंशनल टाइम मैट्रिक्स है। 15 डायमेंशनल टाइम मैट्रिक्स में हमारा 5 डेंसिटी यूनिवर्स है या 5 हार्मोनिक यूनिवर्स है, एक ही बात है, आप उसको कुछ भी बोल सकते हैं, हार्मोनिक यूनिवर्स भी या डेंसिटी यूनिवर्स भी। एक डेंसिटी यूनिवर्स में 3 डायमेंशन हैं। Okay, so dimension 1, 2 and 3 ये आपका डेंसिटी यूनिवर्स 1 है। डायमेंशन 4, 5 एंड 6 ये आपका डेंसिटी यूनिवर्स 2 है। डायमेंशन 7, 8 और 9 ये आपका डेंसिटी यूनिवर्स 3 है। ऐसे ही डेंसिटी यूनिवर्स 5 तक है। ओके, सो हर एक डेंसिटी यूनिवर्स जब आपका खत्म होता है उसके बाद एक मैग्नेटिक रिपल्स, रिपल्शन जोन है। ओके, मैग्नेटिक रिपल्शन जोन का मतलब है ये वो एरिया है जो इन डायमेंशंस को ओके अलग अलग रखता है, इन डेंसिटीज को, डेंसिटी यूनिवर्सेस को, इन हार्मोनिक यूनिवर्स को एक दूसरे से अलग रखता है। यानी डायमेंशन 1, 2, 3 अलग है, एक 1 2 3 एक साथ है, फिर 4 5 6 एक साथ है। सो ये 4 5 6 और 1 2 3 को अलग करने के बीच में एक मैग्नेटिक रिपल्शन जोन है जो इन दोनों को एक दूसरे से अलग रखती है। सो इन मैग्नेटिक रिपल्शन जोन्स के अंदर हमारी चक्रा क्रिस्टल सील्स हैं जो अभी तक इन से, इस सेपरेशन को रख रही थी। So macrocosmic, macrocosmic to the microcosmic, so हम मैक्रो का ही हम माइक्रो पार्ट हैं। ओके, सो सेम हमारी बॉडी के अंदर इस समय पे शील्ड्स हैं। ओके, हॉरिजॉन्टल शील्ड्स हैं हमारी बॉडी के अंदर। सो, जो शील्ड्स हमारी लगी हुई हैं जिससे कि हमारी डेंसिटीज अलग अलग है, हमारी डायमेंशंस बॉडी में सेपरेशन है डेंसिटीज में, ओके, डायमेंशंस में, वो हमारी बॉडी के अंदर भी हैं। ओके, अब इस समय पे हमारे चक्रा क्रिस्टल सील्स कुछ रिलीज किए जा रहे हैं जिसकी वजह से मर्ज हो रहे हैं, रिलीज हो रहे हैं, उनको ओपन किया जा रहा है, जिसकी वजह से आपके डायमेंशन 1, 2 और 3 और डायमेंशन 4, 5 और 6 ये इकट्ठा मर्ज हो रहे हैं। ओके, सो, आपके जो लोअर चक्रास हैं बेसिकली, ओके, जो लोअर चक्रास हैं, चक्र नंबर वन टू थ्री यानी रूट चक्र, स्केरल चक्र और सोलर प्लेक्सस चक्र, इनके बाद जैसे मैंने आपको बताया एक मैग्नेटिक रिपल्शन जोन है जो आपके चक्र नंबर फोर फाइव सिक्स को सेपरेट करता है। ओके, यानी हार्ट चक्र, थ्रोट चक्र और थर्ड आई चक्र को सेपरेट करता है इन चक्र से। सो, वो मैग्नेटिक रिपल्शन जोन जो कि चक्रा क्रिस्टल कीज मेंटेन करती हैं, वो इनको अलग करती हैं, वो डिसॉल्व हो रही हैं इस समय पे। इस वजह से हमें भूख नहीं लग रही है। भूख क्यों नहीं लग रही है? क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया कि चक्र नंबर वन टू एंड थ्री ये आपके लोअर चक्रास हैं। इन एरियाज में आप देख सकते हैं कौन कौन से, इन एरियाज में कौन कौन से पार्ट्स आते हैं, आपके रिप्रोडक्टिव पार्ट्स, आपका लीवर, आपका गॉल ब्लैडर, आपका स्टमक, ओके, और ये सारे एरियाज आते हैं। और बेसिकली आपका जो लीवर और गॉल ब्लैडर है, ओके, ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट इमोशनल सेंसिटिव ऑर्गन है बॉडी के अंदर। बेसिकली खाना जो है, फूड जो है, वो इंफॉर्मेशन है और आपके जो बॉडी है ये एक तरीके का कंप्यूटर है। और लीवर और गॉल ब्लैडर ये दो ऑर्गन्स हैं जो कि बहुत ही इमोशनल सेंसिटिव ऑर्गन्स हैं, ठीक है। यानी कि गॉल ब्लैडर एक वो एरिया है जो आपको मल्टी डायमेंशनल लाइट बॉडी से कनेक्ट करता है, यानी गॉल ब्लैडर ही आपका वो एरिया है जो आपको आपकी फिजिकल बॉडी को लाइट बॉडी से कनेक्ट करता है। और इसीलिए अभी तक इतने टाइम से आपके गॉल ब्लैडर और लीवर को ही टारगेट किया गया है बाय डार्क फोर्सेस, क्योंकि ये वो एरियाज, ये जो दो ऑर्गन्स हैं, जैसे मैंने आपको बताया कि ये इमोशनल सेंसिटिव ऑर्गन्स हैं, ये दो एक ऐसे ऑर्गन्स हैं जो हमारे कंट्रोल, जो जिनसे हम डिसीजंस को कंट्रोल करते हैं, डिटर्मिनेशन को, एक्शन मेकिंग को, इन सब, इन दोनों ऑर्गन से ही हम लेते हैं इन चीज़ों को। लीवर जो है वो हमारे इमोशन से रिलेटेड है, ओके, ये बहुत ही सेंसिटिव है। सो फ्रस्ट्रेशन, रिजेंटमेंट, एंगर, ये सब कुछ इन्हीं ऑर्गन्स की वजह से हमें फील होता है अगर यहाँ पे ट्रॉमाज हैं, ब्लॉकेजेस हैं। ओके, सो जैसा मैंने आपको बताया कि ये ऑर्गन्स में इन सब ट्रॉमास के होने की वजह से आप फाइट और फ्लाइट इंस्टेंट मोड में चले जाते हैं, जिससे कि बॉडी में ज़्यादा स्ट्रेस हो जाता है। ये ऑर्गन्स अगर आउट ऑफ बैलेंस हैं तो आप आप जैसे कि अगर हाई फ्रूट अल्कोहल ले रहे हैं, ओके, हाई फ्रूटोज ले रहे हैं, हाई एंड प्रोसेस फूड खा रहे हैं, प्रोसेस्ड कार्ब्स खा रहे हैं, इम्बैलेंस फैट ले रहे हैं, dairy wheat, gluten products, meat, ऐसी चीज़ें जो कि बहुत ही डेंस चीज़ें हैं, ये चीज़ें आप प्रोसेस कर पाएंगे अपनी बॉडी में, खा पाएंगे, क्योंकि आपका ये आउट ऑफ बैलेंस है ये चीज़ें। ओके, जिन जो जिनके ऑर्गन्स यानी लीवर और गॉल ब्लैडर बैलेंस में है, वो अल्कोहल, ये हाई प्रोटीन चीज़ें जो मैंने आपको बताया, हाई प्रोसेस्ड चीज़ें, okay, processed carbs, high fructose, alcohol, omega six या फिर इम्बैलेंस ट्रांस फैट या फिर डेयरी वीट्स, ग्लूटेन प्रोडक्ट्स, ये सब कुछ वो नहीं प्रोसेस कर पाते। अगर आप चाहोगे भी करना तो भी आप नहीं कर पाओगे, आपकी बॉडी तुरंत उसको बाहर फेंक देगी, वॉमिटिंग हो जाएगी, पर्ज आउट हो जाएगी। ओके, सो आप चाह के भी नहीं खा सकते। सो, जितने भी इलेक्ट्रॉनिक्स और ईएमएफ है यानी ये सब भी लीवर और गॉल ब्लैडर को थ्रो ऑफ करते हैं, यानी ये भी इसको इनके अंदर डिसबैलेंसेस क्रिएट करते हैं। सो, जितने भी डीएनए अपग्रेड्स हैं, Symptoms हैं, ये सब कुछ आपको जब जब होंगे आपकी बॉडी के अंदर, आपको लीवर और गॉल ब्लैडर के अंदर चीज़ें चेंज होती हुई दिखेंगी और आपकी बॉडी बताएगी कि आपकी बॉडी क्या फील कर रही है। सो, एक चीज़ समझिए कि आपकी बॉडी का हर एक सेल उसको पता है, उस वो आपको सुन रहा है लिटरली। सो, आप एक लीडर हैं एक लिटिल यूनिवर्स के, जो आपके अंदर ही है, और जो आपके बॉडी के अंदर जो वाटर मॉलिक्यूल्स है, जो पानी है, वो उसके अंदर जो वाटर मॉलिक्यूल्स है, वो हर एक चीज़ की मेमोरी को अंदर लेके फीड कर रहे हैं आपकी बॉडी के अंदर, इमोशनल स्टेट्स को जो आपने फील किए हैं अभी तक के लाइफ जर्नी में या पास्ट टाइमलाइंस में। ओके, सो पानी ही है जिसकी वजह से जो आपकी क्रिस्टलाइन बॉडी को क्रिएट करेगा। सो, जैसे मैंने आपको बताया, इस समय पे हो सकता है कि आप बहुत ज़्यादा पानी पी रहे हो, बहुत ज़्यादा लिक्विड चीज़ें खा रहे हो, क्योंकि Solar Energies जो होती हैं वो हमारे डीएनए के अंदर एक्टिवेशन शुरू कर देती हैं। ओके, सो जैसे मैंने आपको बताया कि इस समय पे फटीग फील होगा आपको, यानी थकान फील हो रही है लिटरली, क्योंकि आप डिफरेंट डायमेंशन ऑफ कॉन्शियसनेस में इस समय पे एंटर कर रहे हैं। ओके, अब हम आ जाते हैं इस चीज़ पे, जैसा मैंने आपको बताया कि आपको समझ में आ गया, आपके लोअर जो थ्री चक्र हैं वो बेसिकली मर्ज हो रहे हैं आपके हायर डायमेंशन चक्र से। सो, इस समय पे जो हायर डायमेंशन की जो Energies हैं, आपकी जो सोल मैट्रिक्स है, वहां से आप कनेक्ट कर रहे हैं। सोल जो है वो आपकी इंचार्ज है इस समय पे। सो, आप इस समय पे स्ट्रक्चर्ड मोड से, यानी थ्री डी मैट्रिक्स से अब आप चेंज कर रहे हैं अपने आप को फोर फाइव सिक्स डायमेंशन की एनर्जी से। स्ट्रक्चर्स की जगह अब आप गो विद द फ्लो वाली एनर्जी में जा रहे हैं। ओके, थ्री डी जो है आपको स्ट्रक्चर्ड ऑर्गेनाइजेशन पहले से पता होना चाहिए कैसे चीज़ें प्लान है, ये सब चीज़ें लॉजिकल चीज़ें, ये सब चीज़ें सिखाता है। हम आज तक इसी तरीके से जीते आए हैं, लेकिन अब आप इस स्टेट से चेंज होके गो विद द फ्लो वाले प्रोसेस से जा रहे हैं। Okay, acceptance, go with the flow, divine timing, abundance, expansion, growth, इन सब चीज़ों में अब आप कन्वर्ट हो रहे हैं अपने आप को, क्योंकि अब आप हायर डायमेंशन की चक्रा से, अपने ऑर्गन से, उनसे डील कर रहे हैं। ओके, आपके हार्ट चक्र, आपका थ्रोट चक्र और आपका थर्ड आई चक्र, इनसे आपको हायर डायमेंशन से हाई Energies रिसीव हो रही हैं, जो आपके बॉडी के अंदर, जो आपके स्टमक के अंदर, गॉल ब्लैडर के अंदर, लीवर के अंदर फीड हो रही हैं। सो ऑलरेडी जो हाई डायमेंशन से लाइट आ रही है वो आपके पेट में आ रही है, जिसकी वजह से आपको भूख नहीं लग रही है। ओके, सो ये रीजन है कि आपको भूख क्यों नहीं लग रही है, भूख इसलिए नहीं लग रही है। सो, इसीलिए आपको भूख नहीं लग रही है क्योंकि आपका जो four five six dimensional aspect है, ओके, या जो आपका सोल मैट्रिक्स है उसके अंदर बहुत सारी लाइट है। ओके, जैसे ही क्रिस, चक्रा क्रिस्टल कीज जो है वो रिलीज हो रही हैं, वो आपके इन एस्पेक्ट्स को रिलीज कर रही है, आपके सोल मैट्रिक्स को रिलीज कर रही है, आपके इन चक्रास को रिलीज कर रही हैं। और लिटरली ये जो आपके हायर डायमेंशनल एस्पेक्ट्स हैं वो आपकी जो लाइट बॉडी, आपकी फिजिकल बॉडी, आपके लीवर, आपका स्टमक, जो भी ऑर्गन्स जिसके अंदर जो डिलीवर करते हैं न्यूट्रिएंट्स बॉडी को, उनके अंदर वो higher source of energy, higher dimensional energy, जो फोर फाइव सिक्स डायमेंशन की एनर्जी है उसको वो फीड कर रहे हैं। सो आपकी बॉडी के अंदर इस समय ऑलरेडी बहुत ज़्यादा लाइट एनर्जी है, क्रिएटिव एनर्जी है, सो इसीलिए आपको भूख नहीं लग रही है। ओके, इसलिए आपको कार्बन फॉर्म को खाने का मन भी नहीं कर रहा है। लिटरली तीन चार दिन पहले मैंने ऐसा बोल दिया आ, मेरे ट्विन फ्लेम को कि ऐसा मन ही नहीं कर रहा कि मैं इस अब मैं और कार्बन नहीं खा सकती। मैं ऐसा बोल रही थी उनको कि मैं अब और कार्बन नहीं खा सकती। ओके, मुझे चीज़ें डेंस लग रही हैं, सब्जियां, ओके, बेसिकली रोटी, ऐसी चीज़ें बहुत ज़्यादा डेंस लग रही है। लिक्विड फॉर्म में आ, मन कर रहा है कि लिक्विड चीज़ें ज़्यादा खाओ, फ्रूट्स खाओ, क्योंकि जो फ्रूट्स हैं वो लिक्विड प्लाज्माज, ओके, जो आपकी बॉडी में हायर डायमेंशंस में जो आपको कन्वर्ट करने में हेल्प कर रहे हैं। ओके, सो इस समय आपकी सोल ही इंचार्ज है, बेसिकली वही आपको लीड कर रही है, इसी वजह से आपको भूख नहीं लग रही है। और जैसे मैंने आपको बताया, सोलर एक्टिविटी की वजह से, Solar Flares की वजह से बहुत ज़्यादा इन्फ्लक्स ऑफ एनर्जीज इस समय हम रिसीव कर रहे हैं, जिसकी वजह से हमारे डीएनए अपग्रेड्स हो रहे हैं, डीएनए एक्टिवेशंस हो रहे हैं। अब हम स्ट्रक्चर्ड फॉर्म से सरेंडर फॉर्म में जा रहे हैं। ओके, वन टू थ्री डायमेंशन का जो रियलिटी है वहां पे हम स्ट्रक्चर्ड है। ओके, चीज़ें स्ट्रक्चरली डिज़ाइन करना, लॉजिकली चलना, प्लानिंग के हिसाब से चलना, रिजल्ट पहले से पता होना चाहिए, इस हिसाब से हम काम करते हैं थ्री डी डायमेंशन में। लेकिन डायमेंशन फोर फाइव सिक्स में हम सरेंडर स्टेट में जाते हैं, गो विद द फ्लो वाले स्टेट में जाते हैं। सो, अब आप यहाँ से अपने आप को चेंज कर रहे हैं from structure to the surrender. Okay, so ये एक चीज़ है, पहली बहुत इंपॉर्टेंट चीज़। दूसरी चीज़, हमारी हम डेंस एनर्जीज को रिमूव कर रहे हैं हमारे लोअर चक्रा से, जिसकी वजह से आप पॉपुलेशन में इस समय देख सकते हैं कि पॉपुलेशन पैनिक मोड में दिखाई दे रही है, एक वॉर वाला चीज़ें दिखाई दे रही हैं कि शायद कहीं वॉर हो सकता है, गुस्से में है, फ्रस्ट्रेशन में है, ड्रामा है, एक दूसरे पे आप चिल्ला रहे हो, सकता है आप खुद भी चिल्ला रहे हो। मेरे साथ भी हुआ था आज, दो आज भी अचानक हम खाना खाते खाते मैं चिल्लाने लग गई। ओके, मुझे भी नहीं समझ में आया कि मैं क्यों चिल्ला रही हूँ, बाद में समझ में आया कि कलेक्टिव एनर्जीज कहीं ना कहीं मैंने पिकअप कर ली थी। ओके, और ये इसलिए भी हैं क्योंकि हम हमारी जो डेंस एनर्जीज हैं, मेरी खुद की इंडिविजुअल डेंस एनर्जीज जो मेरे लोअर थ्री थ्री चक्रस में फंसी हुई हैं, अभी भी हैं, उनको मैं कहीं ना कहीं रिमूव कर रही थी, रिमूव कर रही हूँ। ओके, सो जब जब ये होगा तब तब आपको एनजाइटी फील हो रही है, क्योंकि वो ट्रैप्ड एनर्जी, डेंस एनर्जीज हैं, अनकंफर्टेबल एनर्जीज हैं, जिसको आप ट्रांसम्यूट कर रहे हो, आपको निक, आप निकाल रहे हो। सो बेसिकली हम बोल सकते हैं कि हम डेंसिटी से अपने आप को बाहर निकाल रहे हैं, अब आप पुल आउट कर रहे हैं, अपने आप को डेंसिटी से बाहर निकाल रहे हैं, जिसकी वजह से हम बहुत ज़्यादा इस समय पे रिलीज कर रहे हैं, जिसकी वजह से हमें कभी रोना आ रहा है, कभी हंसना आ रहा है।
और जो भी इस समय पे आप फील कर रहे हैं वही फील कर रहे हैं जो आप इस समय पे पीछे छोड़ के जा रहे हैं, उन्हीं एनर्जीज को जो आप पीछे रिलीज कर रहे हैं। ओके, सो इस समय आप अपना इनर वर्क कर सकते हैं, इन एनर्जीज को ट्रांसम्यूट कर सकते हैं। ओके, इनर चाइल्ड वुंड्स देख सकते हैं, आप अपना शेडो वर्क कंप्लीट कर सकते हैं, या सब पर्सनैलिटीज में बोलूं, ओके, उनको आप कंप्लीट कर सकते हैं, गाइडेड मेडिटेशंस कर सकते हैं, सेल्फ फॉरगिवनेस की स्टेट में आ सकते हैं, यानी खुद को माफ़ कीजिए और किसी और को भी जिसको भी आपको माफ़ करना है आप उसको माफ़ कर सकते हैं जिसको आपने अभी तक नहीं माफ़ किया है। सेल्फ लव की फॉर्म में आना है। ओके, और जैसे मैंने आपको बताया इस समय बहुत कुछ हो रहा है। हमारा जो डॉर्मेंट जंक डीएनए है, हमारा खुद के पार्ट्स ऑफ कॉन्शियसनेस वो वेकअप हो रहे हैं, वो जाग रहे हैं, ओके, वो एक्टिवेट हो रहे हैं, जिसकी वजह से हमें ये सब कुछ हैवीनेस और ये सब कुछ फील हो रहा है। ओके, नेक्स्ट चीज़ जो है जो हम बहुत ज़्यादा इस समय पे रिलीज़ कर रहे हैं प्लानिटरी लेवल पे, प्लानिटरी ग्रिड सिस्टम में हमने क्या रिलीज़ किया है उस पर आने से पहले एक चीज़ मैं आपको बताना ज़रूर चाहूँगी, जो हमारी फरवरी की एनर्जीज थी वो एंडिंग्स थी, बहुत ज़्यादा एंडिंग्स हुई, ओके, बहुत ज़्यादा ब्रेक थ्रूज थे, वो चीज़ें आपकी लाइफ से इस समय पे निकली फरवरी में जो आपको सर्व नहीं कर रही थी। ओके, आपने बहुत सारे ब्रेक थ्रूज किए, बहुत सारी एंडिंग्स की है। नाइन नंबर टेन, नाइन नंबर बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंट था फरवरी में, यानी बहुत सारी कार्मिक एंडिंग्स की, बहुत सारी चीज़ें जो आपके हायर सेल्फ को नहीं सर्व कर रही थी वो आपकी लाइफ से अपने आप गई, आपने उनको आउट अपनी लाइफ से बाहर किया बेसिकली आपने, क्योंकि वो आपके हायर सेल्फ को नहीं सर्व कर रही थी। सो ब्रेक थ्रू आए, लेकिन अब जो एनर्जीज हैं मार्च के लिए वो है ब्रेक थ्रूज। ओके, मार्च से आपका एरीज आता है। एरीज बेसिकली एक फायरी एनर्जी है, सो बहुत ही ज़्यादा masculine energy, fiery energy, passionate energy, confidence, creativity, okay, new beginnings, ये सब कुछ मार्च की एनर्जी जो इस समय पे हम फील कर रहे हैं और एनर्जीज अवेलेबल हैं हमारे लिए। ओके, ऐसा लग रहा है कि जैसे बहुत सारी चीज़ें, नई चीज़ें मुझे करनी है। ओके, हो सकता है आप सोच रहे हो कि मैं नई जॉब कर लूँ और नई नया कोर्स शुरू कर लेती हूँ। ओके, हो सकता है आपको लगता है मैं घर का ये भी कर लेती हूँ, फिर आपको लग रहा है कि नहीं मैं वो भी कर लेती हूँ। ऐसे बहुत सारे थॉट्स चल रहे हैं कि ये भी कर लो वो भी कर लो, बहुत सारी नई चीज़ें करने का मन कर रहा है। You want to do so many new things. Okay, बहुत सारी नई चीज़ें मन करने का मन इस समय पे हो सकता है आपका करे, ओके, क्योंकि वो एनर्जी आपको पुश कर रही है उस डायरेक्शन में कि अब आपको न्यू बिगनिंग्स करनी है। ओके, लेकिन एक चीज़ याद रखिए, क्योंकि अब हम थ्री डी डायमेंशन से, डेंसिटी से अब हम इस समय बाहर निकल रहे हैं। सो खुद को इतनी सारी जो नई एनर्जी है यहाँ इस समय हमें ग्राउंडिंग करने की खुद को बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि आपको अपने आउटकम से, रिजल्ट से डिटैच होना है। ओके, सरेंडर वाली फॉर्म में आना है। Detach yourself from the outcomes और रिजल्ट। जो भी आप नया प्लान कर रहे हैं उसको सरेंडर वाली फॉर्म में जाइएगा, गो विद द फ्लो वाले फॉर्म में जाइएगा। ओके, रिजल्ट से या आउटकम से खुद को अटैच मत कीजिएगा। Okay, detach yourself, detach कीजिए अपने आप को आउटकम से, रिजल्ट से।
और जैसे मैंने आपको बताया, इस समय हम बहुत ज़्यादा माइजमास क्लियर आउट कर रहे हैं। सो, आप इस समय पे वही हैं जहां आपको होना चाहिए। Okay, you are exactly where you need to be. ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो मुझे आपके सभी के साथ शेयर करना था। इस समय पे आप वही हैं एग्जैक्टली जहां आपको हो, होना चाहिए था। सो, हमें सरेंडर फॉर्म में जाना है हायर डायमेंशन वाली एनर्जीज के साथ में। ओके, नेक्स्ट आता है कि ये हो गया हमारा इंडिविजुअल बॉडी लेवल के ऊपर कि हमारी बॉडी में हम क्या चीज़ पर्ज आउट कर रहे हैं। अब हम जानते हैं कि हमारे प्लानिटरी ग्रिड सिस्टम्स के अंदर हम क्या इस समय पे रिलीज कर रहे हैं। सो, सबसे पहले दो ग्रिड्स हैं जिनके बारे में मैं अभी बात करूंगी। सो, सबसे पहला ग्रिड है हमारा Nephilim Reversal ग्रिड्स, जिसको मैंने ऑलरेडी लास्ट वीडियो में एक्सप्लेन किया है कि Nephilim Reversal ग्रिड्स कहाँ है। ये यूनाइटेड किंगडम्स में है और जो Nephilim Reversal ग्रिड्स है ये बेसिकली आपके अंदर जेंडर रिवर्सल पोलैरिटी को क्रिएट करता है, यानी कि आपके अंदर की ही इनर मैस्कुलिन और इनर फेमिनिन एनर्जी को सेपरेट करता है। ओके, एक ये ग्रिड है। दूसरा ग्रिड है सकारा मेटाट्रॉनिक नेट। ओके, ये दोनों ग्रिड्स को हम डिसमेंटल हमने डिसमेंटल किया है फरवरी में। ओके, सो सकारा मेटाट्रॉनिक नेट को हमने डिसमेंटल किया है। सकारा बेसिकली इजिप्ट में है। सो, जितने भी सोल्स इस समय पे जो स्टार सीड्स हैं, जो ट्विन फ्लेम जर्नी में, जो सोलमेट जर्नी में है, जो लाइट वर्कर्स हैं, एम्पाथ्स हैं, ओके, या फिर वो सोल्स जो इन टाइमलाइंस में प्रेजेंट थी, ओके, जो टाइमलाइंस मैं अभी डिस्कस करने जा रही हूँ, ओके, वो सभी जो इस टाइमलाइंस में प्रेजेंट थी, ओके, उनको बहुत वो बहुत ज़्यादा बड़े लेवल पे पर्जिंग कर रही हैं, बहुत ज़्यादा बड़े लेवल पे रिलीज कर रही हैं उन एनर्जीज को अपनी बॉडी के अंदर से। सो, हो सकता है आप इन टाइमलाइंस में प्रेजेंट हों। ये जो टाइमलाइंस मैं अभी आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ, ये टाइमलाइंस के बारे में पूरी डिस्कशन हम ऑलरेडी कर चुके हैं। उनके भी लिंक्स मैं वीडियो के लिंक्स मैं ऐड कर दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। जिन्होंने भी नहीं देखा है कि इन बेसिकली टाइमलाइंस में क्या हुआ था, तो आप जाके उन वीडियोस को देख सकते हैं। ओके, सो शुरू करते हैं सकारा मेटाट्रॉनिक नेट से। सकारा मेटाट्रॉनिक नेट जो था ये इजिप्ट में था। ओके, सकारा बेसिकली इजिप्ट में है और सकारा में हमारे एस्केप पोर्टल्स हैं, यानी एस्केप पोर्टल्स ऐसे पोर्टल्स जहाँ पे आप एस्केप कर सकते हो तुरंत। ओके, सो यहाँ के जो यहाँ पे एक मेटाट्रॉनिक नेट लगाया गया था। मेटाट्रॉनिक का मतलब रिवर्सल ग्रिड्स ही है। ओके, सो ये इसको हमने डिसमेंटल कर दिया है फाइनली। और ये जो ग्रिड हुई थी ये वो टाइमलाइन से कनेक्टेड है जो कि है इजिप्शियन में पहला टाइमलाइन है Djoser Invasion. Djoser Invasion के ऊपर भी हमने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है एटलांटियन कॉन्स्पिरेसी के टाइम फ्रेम में। Djoser Invasion क्या था बेसिकली, सकारा में इमोटॉप जो थे वो ये pre dynastic king line ships है। जब इमोटॉप जो थे वो फैरो थे वहाँ के, लेकिन उस समय पे बहुत ज़्यादा इन्फिल्ट्रेशन चल रहा था। ओके, सब तब उस समय पे डॉजर वहाँ पे आए इमोटॉप के पास और उन्होंने उनको एक प्लान दिया, बेसिकली एक एडवाइस दी कि आप क्यों ना ऐसा करो कि आप मुझसे डील करो और मुझे यहाँ का फैरो बना दो। और उसके बाद डॉजर वहाँ के फैरो बन गए, सकारा के फैरो बन गए। सो डॉजर जो थे वो इनोक थे, इनोक ही थे जो इमोटॉप के पास गए और उन्होंने बोला कि Uh, क्यों ना तुम मेरे साथ डील करो और मुझे फेरो बना दो। सो, पूरी स्टोरी आप जा करके देख सकते हैं, मैंने सब कुछ एक्सप्लेन किया है कि क्या ये टाइमलाइन था डॉजर इन्वेजन वाला, ठीक है। सो नेक्स्ट है आपका टाइमलाइन, वो है हिक्सोस किंग का इन्वेजन और exodus massacre human tribe two. Human tribe two का बड़े लेवल पे मैसेकर किया गया था, यानी उनको मार दिया गया था। और हिक्सोस किंग का इन्वेजन, ये वो इन्वेजन है बेसिकली जब मेडियनाइट हिक्सोस किंग जोहोविन अनु मेल्चेज़ेडेक ने क्रॉस किया था with Luciferian Knights Templar Anu Melchizedeks Saqqara में, इजिप्ट डॉजर लिनिएज में। ओके, सो ये भी हमने ऑलरेडी डिस्कस कर रखा है। तीसरा टाइमलाइन है इजराइल और जेरूसलम क्रूसेड जेनोसाइडल कैंपेन्स, ताकि वो एलिमिनेट कर सके सारे ह्यूमंस को जो कि ट्राइब टू से आती हैं। ओके, ये भी टाइमलाइन जो है हमने डिस्कस कर रखा है। नेक्स्ट है Hatshepsut invasion. Hatshepsut invasion basically क्या था, हेप्शेट जो थी वो हाइड कर रही थी, उनका पूरा टेम्पल है इजिप्ट में, जो कि हाइड कर रही थी आर्क पोर्टल टेक्नोलॉजी को। ओके, ये प्रोटेक्ट कर रही थी पोर्टल सिस्टम को थुतमोस से। ओके, थुतमोस जो थे बेसिकली ड्रेकोलिन कंट्रोल ब्रदर थे, इनके हाफ ब्रदर थे जो कि ड्रेकोलिन उनको कंट्रोल कर रहे थे थुतमोस को। ओके, सो इनका भी पूरा मैंने वीडियो बनाया कि हेप्शेट के टेम्पल पे कैसे इन्वेजन किया गया ये वो। सो ये वो टाइमलाइन है। नेक्स्ट है अखेंतन फॉल और मर्डर का टाइमलाइन, जहां पे इन्होंने स्पेयर ऑफ एमेंती के दो टुकड़े कर दिए थे और अंडरवर्ल्ड के रास्ते खोल दिए थे, यानी पोर्टल दो टुकड़ों में बढ़ गया था। ओके, जिसकी वजह से सेकंड डायमेंशन के पोर्टल्स, अंडरवर्ल्ड के पोर्टल्स जो है वो खुल गए थे और बहुत केओटिक फोर्सेस आ गई थी, जिसके बाद जो है टेम्पलार सील्स लगाई गई थी इन सभी के अंदर, जेनेटिक सील्स थी ये टेम्पलार सील्स। ओके, ट्रिपल सिक्स जिसको बोलते हैं हम, और ट्रिपल सिक्स जो सील थी, टेम्पलार एक्सल सील और टेम्पलार सील्स, ये सील्स लगाई गई थी इनके अंदर। ओके, सो ये वो टाइमलाइन है, इसको भी हमने डिस्कस कर रखा है। ये सभी टाइमलाइंस इजिप्ट से ही टाइमलाइन रिलेटेड है। ओके, और क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया, अगर इस समय पे आप कहीं भी इन टाइमलाइंस में प्रेजेंट थे, सो इस समय बहुत ज़्यादा लेवल पे इस समय आप पर्जिंग कर रहे हैं, इस समय बहुत ज़्यादा पेन फील हो सकता है आपको, फील हो रहा हो, टॉक्सिसिटी आप बाहर पर्ज आउट कर रहे हैं जो हमारी कॉन्शियसनेस में जनरेट हुई थी। ओके, सो बड़े लेवल पे Ascension Symptoms हो सकता है आपको फील हो रहे हों, क्योंकि इस समय पे इस ग्रिड के डिसमेंटल होने से, इन टाइमलाइन से हम अपनी उन कॉन्शियसनेस को, अपने उन फ्रेगमेंटेड पार्ट्स को, उतने हिस्सों को जो फ्रेगमेंट हो गए थे, जो उन टाइमलाइंस में थे, उनको हम वापस बुला रहे हैं। ओके, हम क्लियर कर रहे हैं फाइव डी टाइमलाइंस को, फाइव डी डिस्टॉर्शंस को जो प्लेनेटरी क्रिस्टल सील्स के अंदर हैं, जो कि फाइव डायमेंशन, एट डायमेंशन और इलेवन डायमेंशन के चक्रा क्रिस्टल सील्स हैं, क्योंकि ये जो थे ये कनेक्टेड थे मेटाट्रॉनिक नेट से, हाइपर डायमेंशनल पॉकेट से, और ये लोकेशन जो है ये सकारा से लेके एक्सटेंड करता है माचू पिचू प्लस वेटिकन, जो वेटिकन के कुछ रेमेनेंट्स जो ब्लैक सन डीएनए टेम्पलेट्स हैं जो कनेक्टेड थे ह्यूमन ट्रैफिकिंग्स में, मार्स में, प्लैनेट में, मार, मार्स मेल्डिक में, सेरिस में, और फील्ड डिस्टॉर्शन जो टॉरस कॉन्स्टेलेशन में हुए थे वाया एल्सियन स्पाइरल्स पेलिडीज में। सो, अगर आप एक पेलिडन स्टार सीड्स हैं, मार्स में आपकी इनकारनेशन रही है, मेल्डेक में रही है, सेरिस लाइन से आप बिलोंग करते हैं, ओके, या फिर आप माचू पिचू में रह चुके हैं, ओके, तो इन सब एरियाज में, एल्सियन में रह चुके हैं, टॉरस से बिलोंग कर, ये सारे टाइमलाइंस जो हैं, अगर आप यहाँ प्रेजेंट थे तो आप ये सब कुछ Ascension Symptoms ज़्यादा फील कर रहे हैं इस समय पे। ओके, सो, जैसे मैंने आपको बताया कि सकारा मेटाट्रॉनिक नेट जो है ये बेसिकली एक कॉम्प्लेक्स एआई सिस्टम था जिसको हमने डिसमेंटल किया है। ये बेसिकली रन कर रहा था ओरियन मैट्रिक्स से, जो कि कनेक्टेड था ओरियन बेल्ट से, और पावर ले रहा था मल्टीपल ह्यूमन होलोकास्ट हिस्ट्री से जो कनेक्टेड है ओरियन वॉर टाइमलाइंस के। जैसे मैंने आपको बताया कितनी डिफरेंट टाइमलाइंस हैं, इन सभी टाइमलाइन से ये एनर्जी गेन कर रहे थे। ओके, ये एक तरीके का एआई सिस्टम है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिस्टम। ओके, जहां पे ये इन पार्ट्स में से, इन टाइमलाइंस में से ये आ, इनकी जो कॉन्शियसनेस है इसको बेसिकली क्लोन करके आर्टिफिशियल टाइमलाइंस को रन कर रहे थे बार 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 बार। ओके, सो जो ओरियन ग्रुप्स थे इन्होंने अपने प्राइमरी हेडक्वार्टर्स बनाए तीन मेन स्टार सिस्टम्स में जो ओरियन बेल्ट में थे। पहला था एल्नीटेक, दूसरा है एल्नीनेम और तीसरा है मिंटाका। ओके, ये तीनों मेन स्टार्स हैं ओरियन बेल्ट के अंदर। अब एल्नीटेक जो है वो गोल्ड फ्लेम है, ओके, एल्नीनेम जो है वो वॉयलेट फ्लेम है, और मिंटाका जो है वो ब्लू फ्लेम है। ओके, सो एक सेकेंड, सो ये जो है बेसिकली एक और चीज़ मुझे आप लोगों के साथ डिस्कस करनी थी जो हम आगे बड़े लेवल पे, मतलब इलेबोरेट लेवल पे हम समझेंगे, लेकिन इसमें हम एक चीज़ समझ लेते हैं। जो हमारा ब्लू फ्लेम है ये मदर आर्क प्रिंसिपल है, यानी मदर प्रिंसिपल है। जो वॉयलेट फ्लेम है ये हमारा फादर प्रिंसिपल है, और जो गोल्ड फ्लेम है ये सन और डॉटर ऑफ क्रिस्टोस सोफियाज है, यानी कि ये इन दोनों के मर्जिंग से, यूनियन से जो सन और डॉटर है ये गोल्ड फ्लेम रिप्रेजेंट करता है। सो बेसिकली जैसे मैंने आपको बताया कि ओरियन ग्रुप ने अपने प्राइमरी हेडक्वार्टर्स बनाए तीन मेन स्टार सिस्टम्स, जो मेन स्टार्स जो थे ओरियन बेल्ट के अंदर, एल्नीटेक यानी गोल्ड फ्लेम जिसको बना दिया उन्होंने जेटा ओरियंस, ओके, एल्नीनेप जो कि वॉयलेट फ्लेम थे जिनको बनाया उन्होंने एप्लीसॉन ओरियंस, तीसरा है मिंटाका जो कि ब्लू फ्लेम थे, ओके, इनको बनाया उन्होंने डेल्टा ओरियंस। और फर्दर इन्होंने इसको जोड़ा बेलाट्रिक्स और रीगल से, जहां से उन्होंने उनको मिले थे ले लाइंस जो कि रन कर रहे थे प्लानिटरी होलोग्राफिक फीचर्स को, जो पिरामिड्स में और एंशिएंट स्ट्रक्चर्स में हमें फाउंड फाइंड आउट कर सकते हैं हम उनको। ये जो स्टार्स है ओरियंस में, इनको लिंक किया गया था प्लानिटरी ग्रिड नेटवर्क में थ्रू फैंटम वार्म होल्स, जो कि सेंटर्ड थे सेवन डी स्टारगेट जो पेरू में है, ओके। अब एप्लीसॉन जो मैंने आपको बताया, एप्लीसॉन बेसिकली मैं सपने में देख रही थी, जो सिक्स्थ क्लास पता मैं बता मैं सपने में स्कूल देख रही थी, एग्जाम देख रही थी, उसमें मैं एप्लीसॉन देख रही थी, ओके। सो एप्लीसॉन जो है वो हमारा सेकंड स्टार गेट है इनर अर्थ के साथ साथ, इनर अर्थ भी हमारा सेकंड स्टार गेट है, एप्लीसॉन भी हमारा स्टार गेट है सेकंड। और इसका जो साइन है वो है स्क्वायर और उसमें बीच में डॉट, ओके। और सेकंड चक्र जो है, सेकंड स्टार गेट है, सेकंड चक्र जो है बेसिकली हमारा स्केरल चक्र है, यानी ऑरेंज चक्र, जो कि जैसे मैंने आपको बताया कि ये कनेक्ट जो फर्स्ट सकारा मेट्रोटॉनिक नेट है और दू, दूसरा हमने नेट को डिसमेंटल किया है, दूसरा एआई सिस्टम, दूसरा ग्रिड, वो है Nephilim reversal grids. So Nephilim reversal grids जो है हमारा वो सेकंड डायमेंशन से कनेक्टेड था हमारा, ओके, सबकॉन्शियस माइंड से। सो ये क्या कर रहा था, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था कि कार्मिक रिलेशनशिप्स को मैनिफेस्ट कर रहा था हमारे सेकंड चक्र के अंदर। इतना ज्यादा माइज्मा, इतना ज्यादा ट्रॉमा, अब्यूज, ये सब चीजें होंगी। सो मेल और फीमेल यूनिफिकेशन होगा ही नहीं, ओके। आपके अंदर का इनर मैस्कुलिन और इनर फेमिनिन Energies मर्ज नहीं होंगी, बल्कि ये जेंडर रिवर्सल सिस्टम्स क्रिएट करेगा, यानी उनको एक दूसरे से अलग करेगा और इससे आपके अंदर एडिक्शंस और इसके माइजमास ये सब कुछ जनरेट होंगे। ज्यादा माइजमास जनरेट होगा, ज्यादा माइजमास जनरेट होने से आप ज्यादा एडिक्शन की, एडिक्शन मैट्रिक्स की तरफ जाएंगे। सो, इस समय पे हमने जब ये दोनों ग्रिड्स को डिसमेंटल किया है, तब हम इस समय पे हमारे जो रूबी सन डीएनए टेम्पलेट्स है उसको करेक्ट कर रहे हैं, यानी कि हम रिक्लेम कर रहे हैं हमारा एलिनेम ओपन रूबी सन रिकॉर्ड्स। यानी हो सकता है, और एक और नंबर इस समय पे मैं जब बना रही, रेडी कर रही थी पूरा एनर्जी को वो डिलीवर करने के लिए, उस समय फिफ्टीन फिफ्टीन नंबर दिखाई दिया मुझे, ओके। सो फिफ्टीन फिफ्टीन नंबर भी काफी इंपॉर्टेंट है इस समय पे। सो, हमारा जो एलिनेम है वही हमारा एप्लीसॉन है, यानी हमारा वॉयलेट फ्लेम, यानी डायमेंशन वन से लेके डायमेंशन सेवन तक की Energies, ओके। सो हमारा जो मर्जेंटा पिंक सोलर ऋषिक रोज फ्लेम है वो इस समय पे रिटर्न हो रहा है। ओके, हम उसको रिक्लेम कर रहे हैं, यानी कि हम हमारे कॉस्मिक होली फादर प्रिंसिपल को रिक्लेम कर रहे हैं, वो वापस आ रहे हैं, रिटर्न आ रहे हैं। Okay, so ruby sun DNA template के में करेक्शंस किए जा रहे हैं जो कि कनेक्टेड हैं डिवाइन मैस्कुलिन लेयर्स के साथ में, okay, cosmic holy father principle के साथ में। और ये कुछ ब्लड लाइंस हैं, हो सकता है आप इन ब्लड लाइंस में प्रेजेंट हो। ये जो ब्लड लाइंस थी वो थी केल्टिक माजी ग्रेल ब्लड लाइंस, जो कि ओरिजिनल हाइपरबोरियन रेस लाइंस थी, जो कि गाया में सीड की गई थी, गाया मैट्रिक्स के अंदर। ओके, फिर माजी ग्रेल किंग लाइंस जो प्री इन्वेजन एंशिएंट हिस्ट्रीज में लोकेट की जाती थी यूके के अंदर। ये दोनों जो थी इनके जो रूबी सन डीएनए टेम्पलेट्स हैं इनके अंदर करेक्शंस किए जा रहे हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि हमने डिसमेंटल किया है Nephilim Reversal Grid को, जो कि बेसिकली क्या कर रहा था, क्लोन कर रहा था, क्लोनिंग कर रहा था inorganic consciousness, ruby sun DNA के अंदर के कॉन्शियसनेस को वो क्लोन कर रहे थे बार बार, जो कि जिसकी वजह से हम डिस्कनेक्ट हो गए थे होली फादर प्रिंसिपल से। ओके, तो अब इस समय पे हम डिसमेंटल हमने किया है Nephilim Reversal Grid और मेटाट्रॉनिक नेट। मेटाट्रॉनिक नेट जैसे मैंने आपको बताया कि ड्रेकोलियन इन्वेजन इन्फिल्ट्रेशन जो उन्होंने किया था इजिप्शियन फेरो लाइंस के अंदर, उस समय पे इंस्टॉल किया गया था। ओके, सो इसकी वजह से, सो बेसिकली इसकी वजह से आ, अब हम बहुत ज़्यादा चीज़ें इस समय पे हम लोअर थ्री चक्रस में देख सकते हैं, क्योंकि इसी की वजह से इन दो ग्रिड्स को हमने जब डिसमेंटल किया है, बंद किया है, ओके, ख़त्म किया है, जिसकी वजह से हमारे जो चक्रा क्रिस्टल सील्स हैं वो ओपन हो गए हैं। ओके, वो जो चक्रा क्रिस्टल सील्स थे वो ओपन हो गए हैं इस समय पे। जिस और चक्रा क्रिस्टल सील्स क्या है, बेसिकली हमारी बॉडी के अंदर जो प्लेसेस हैं, डायमेंशन वन टू थ्री, इसके बाद हमारा चक्रा क्रिस्टल सील लगा हुआ है जो इन प्लेसेस को अलग अलग रखते हैं और एक्सटर्नलाइजेशन को भी अलग रखते हैं। इस समय पे आप डायमेंशन फोर फाइव सिक्स यहाँ नहीं देख सकते हैं ना, नहीं एक्सपीरियंस कर सकते। अर्थ पे सिर्फ हम डायमेंशन वन टू थ्री ही देख रहे हैं, तो थ्री डायमेंशन के बाद एक मैग्नेटिक रिपल्शन जोन है, यानी चक्रा क्रिस्टल सील्स है जो इन डायमेंशन को अलग अलग रखती हैं बेसिकली। सो, जैसे मैंने आपको बताया इसकी वजह से डाउन पोरिंग हो रही है, हायर डायमेंशन से फ्रिक्वेंसी आ रही है, जो आपके gall bladder problems, liver problems, stomach problems, इन सबको जो आप प्रॉब्लम्स अगर फेस कर रहे हैं तो वो इसलिए कर रहे हैं क्योंकि आपके अंदर अभी भी सब पर्सनैलिटी ट्रॉमास हैं। सब पर्सनैलिटी मतलब कि ट्रॉमास जो कि आप डील करना चाहते थे थ्री डी रियलिटी में, तो आप अपने ही हायर डायमेंशन की कॉन्शियसनेस से डिस्कनेक्ट हो गए। ओके, यानी कि फोर फाइव सिक्स डायमेंशन की कॉन्शियसनेस से डिस्कनेक्ट हो गए। बेसिकली सब पर्सनैलिटीज का मतलब है, सब पर्सनैलिटीज हमारी खुद की सब पर्सनैलिटीज का मतलब है फ्रेगमेंटेशन, आपकी खुद के एस्पेक्ट्स की फ्रेगमेंटेशन जो कि लोअर चक्रस में है। ओके, जिसकी वजह जो कि क्यों हुई है, फ्रेगमेंटेशन क्यों हुआ है, क्योंकि आपके जो लोअर चक्रास हैं वहां पे ट्रॉमास था, शॉक था, अब्यूज था, ओके, जिसकी वजह से आपके सब पर्सनैलिटीज क्रिएट हो गई। शेडो शेडो पर्सनैलिटीज बोल सकते हैं आप, सब पर्सनैलिटीज बोल सकते हैं। फ्रेगमेंटेड एस्पेक्ट्स आपके खुद के क्रिएट हो गए, जिसने क्रिएट किया और फ्रेगमेंटेशन आपके लोअर बॉडीज में, यानी आपके रूट चक्रा में, आपके अनकॉन्शियस माइंड में, आपके फर्स्ट डायमेंशन में, प्लस सेकेंड डायमेंशन में यानी सेकेंड चक्र में, यानी कि सबकॉन्शियस माइंड में हार्ड ड्राइव, जो कि एक हार्ड ड्राइव है आपका, आपके बॉडी का, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा बैरियर्स, ट्रॉमास, ये सब कुछ क्रिएट हुआ, जिसकी वजह से थ्री डी कॉन्शियस माइंड में आपने ईगो फिल्टर्स क्रिएट किए। ओके, जिसकी वजह से हमने अपने आप को डिस्ट्रैक्ट करना शुरू किया। ओके, क्योंकि इतना ज़्यादा ट्रॉमा और पेन और ये सब कुछ आप फील कर रहे थे अंदर ही अंदर, इतना सब कुछ सब पर्सनैलिटीज क्रिएट हो गया था कि आपने अपने आप को डिस्ट्रैक्ट करना शुरू किया, क्योंकि आप उस पेन को नहीं देखना चाहते थे, जिसकी वजह से आप एडिक्शन मैट्रिक्स में गए, माइजमास क्रिएट किया, फिर और वुंड्स हुए, फिर आपने कार्मिक रिलेशनशिप्स मैनिफेस्ट किए। सो, ये बहुत ज़्यादा पेन था जो आप नहीं फील करना चाहते थे। ओके, सो ये इस समय पे हम अब इस समय पे इन एनर्जीज को हील कर रहे हैं। ओके, इन एनर्जीज को हमारे लोअर थ्री चक्रा से हील कर रहे हैं, डायमेंशन वन टू थ्री एनर्जीज में से, जब क्योंकि क्रिस्टल चक्रा कीज रिलीज्ड हुई है हमारी लाइट बॉडीज में, अब इस एनर्जी और वो एनर्जी हमारी फिजिकल बॉडी में फ्लो हो रही है, जिसकी वजह से हम उन ट्रॉमास को, उन एनर्जीज को अब हम फाइनली रिलीज कर पा रहे हैं, हम खुद को एक्टिवेट कर रहे हैं, उन ट्रॉमास से हम बाहर निकल रहे हैं और अपनी कनेक्ट से, अपनी सोल से हम हम कनेक्ट कर पा रहे हैं। हमारी कॉन्शियसनेस जो हमारी सोल है, जो फोर फाइव सिक्स डायमेंशन पे एग्जिस्ट करती है, हम उससे अब कनेक्ट कर पा रहे हैं। ओके, सो ये रीज़न है कि इस समय में बहुत ज़्यादा हमें फील हो रहा है। ओके, लोअर थ्री चक्रस हमारे बेसिकली जो भी ट्रॉमास था, जो भी एनर्जीज वहाँ पे सेव थी, वो सब कुछ रिलीज हो रही हैं। ओके, और बहुत ज़्यादा जैसे मैंने आपको बताया कि हम डेंस एनर्जीज को रिमूव कर रहे हैं हमारे लोअर चक्रा से, क्योंकि इसी की वजह से आप देख सकते हैं कि अनकंफर्टेबल फील हो रहा है, अचानक में गुस्सा आ रहा है, इरिटेशन हो रहा है, समझ में नहीं आ रहा क्या हो रहा है, ठीक है। लेकिन अब आप एक चीज़ समझ पा रहे हैं कि हम एक्चुअली डेंसिटी से बाहर निकल रहे हैं, खुद को हम कार्बन फॉर्म से बाहर निकाल रहे हैं, हम डेंसिटी से पुल कर रहे हैं, खुद को बाहर निकाल रहे हैं, तो हम इस इन एनर्जीज को ट्रांसम्यूट कर रहे हैं। सो, जैसे मैंने आपको बताया था, आपके थ्रोट चक्र इस समय पे वैसे ही पहले ही ओपन कर दिए गए थे लास्ट वीक, इससे पहले वाले सोलह Solar फ्लेयर एक्टिविटी में लास्ट पंद्रह दिन पहले पहले उन्होंने थ्रोट चक्र को ही एक्टिवेट किया, हायर चक्र को एक्टिवेट किया, अब जो है लोअर चक्र को एक्टिवेट किया जा रहा है और उनकी मर्जिंग हो रही है बेसिकली। सो, इसकी वजह से आप बहुत ज़्यादा इस समय पे एक्सट्रीम एग्जॉशन फील कर रहे हैं। ओके, और बहुत कुछ चल रहा है मैं बोल सकती हूँ। लास्ट चीज़ जो मुझे इसमें डिस्कस करनी है वो मैंने कंजक्शन जो आपको बताया था। सो, एक कंजक्शन हो रहा है जो I think शायद फर्स्ट या सेकेंड मार्च या फोर्थ मार्च तक चलने वाला है, I am not confirm, पर जो डेट मेरे पास है वो फोर्थ मार्च या सेकेंड मार्च तक की है।
यानी कि दो प्लैनेट्स आपस में एक दूसरे के साथ कंजक्ट कर रहे हैं, कंजक्शन हो रहा है दो प्लैनेट्स का, जो कि है वीनस और जुपिटर। ओके, वीनस और जुपिटर दोनों प्लैनेट्स एक दूसरे के साथ कंजक्शन में आ रहे हैं। कंजक्शन का मतलब क्या है? बेसिकली कंजक्शन का मतलब है जब दो ऑब्जेक्ट्स, दो चीजें एक दूसरे के पास आ जाती हैं स्काई में, तो उसको हम कंजक्शन बोलते हैं। सो वीनस और जुपिटर एक दूसरे के साथ में आ रहे हैं और इसमें मून भी ज्वाइन कर रहा है। ओके, सो पहले मून की बात करते हैं। मून जो है बेसिकली आपका इमोशंस है, ओके, आपकी फेमिनिन Energies हैं अगेन। सो जो भी चीज़, और आपका सबकॉन्शियस माइंड है, ओके, आपका सेकंड डायमेंशन है, तो जो भी चीज़ आपके सबकॉन्शियस माइंड में है इस समय पे उसकी हीलिंग हो रही है। आपके इमोशंस इस समय में बाहर निकल के आ रहे हैं जो जिनको हीलिंग की एक्चुअली ज़रूरत है। ओके, सो वो मून वो काम करेगा इस समय पे। आपके सबकॉन्शियस माइंड की हीलिंग चल रही है, सेकंड डायमेंशन में जो आपका चक्र है, स्केरल चक्र, उनकी हीलिंग चल रही है। आपका इनर मैस्कुलिन और इनर फेमिनिन एनर्जी एक्चुअली अब मर्ज कर रहे हैं, जिसकी वजह से आपको विंग्स फील हो रहे हैं, आपका शोल्डर्स बहुत ज़्यादा हैवी हो रहा है, क्योंकि अब आप सोल मैट्रिक्स से एंटर कर रहे हैं आप सोल मैट्रिक्स में। विंग ट्रॉमा एक इवेंट है जहाँ पे आपको विंग्स हमारे कट कर दिए गए थे, उसके बाद वो फॉल, ये पूरा एक एक इवेंट है जिसके बारे में हम आगे की वीडियोस में जानेंगे, लेकिन थोड़ा सा भी इसी वीडियो में जान लेते हैं। लेकिन विंग्स को हम वापस से बना रहे हैं। ओके, विंग्स कब बनते हैं? जैसे मैंने आपको बताया कि सिक्स्थ और सेवेंथ चक्र जो है आपका, ओके, यानी मैस्कुलिन और फेमिनिन एनर्जी को मर्ज करना, आपका थर्ड आई चक्र और क्राउन चक्र को जब आप एक्टिवेट करके मर्ज करते हैं तब आपके विंग्स क्रिएट होते हैं। ओके, सो जो जैसे मैंने आपको बताया कंजक्शन हो रहा है इन दोनों का, वीनस और जुपिटर का। सो बहुत सारी blessings, opportunities, new beginnings, education, knowledge, healing, financial success, good luck, love, beauty, art, relationships, ये सब कुछ हमें देखने को मिलेंगी। ओके, और इस समय पे मास अवेकनिंग चल रही है और मास अवेकनिंग हम देख सकते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट जो मैंने आपको अब डिस्कस करने वाली हूँ वो ये कि जो मैं बार बार सपने में देख रही थी कि एग्जाम दे रहे हैं, एग्जाम दे रहे हैं, एग्जाम दे रहे हैं, वो कौन सा एग्जाम है। सो बेसिकली जैसे मैंने आपको बताया वीनस और जुपिटर दोनों एक दूसरे के साथ कंजक्ट कर रहे हैं, कंजक्शन में आ रहे हैं, दोनों ही जो हैं ये टीचर्स हैं। ओके, दो गुरुज हैं, जुपिटर और वीनस। ओके, दोनों गुरु हैं। जुपिटर जो है वो एडवाइजर हैं गॉड के, बृहस्पति। ओके, एंड वीनस जो है वो एडवाइजर हैं डीमंस के, यानी राक्षसों के एडवाइजर हैं, जिनको हम शुक्राचार्य, गुरु शुक्राचार्य बोलते हैं। ओके, यानी कि दो टीचर्स, दो गुरुज एक साथ आ रहे हैं जब पास में, तो क्या होगा? सो बेसिकली एक टेस्ट है हमारा, और टेस्ट ये है कि क्या आप थ्री डी से कनेक्टेड हैं, डिटैच हैं, अब आप थ्री डी से ऊपर उठ चुके हैं, ठीक है, या फिर आप थ्री डी में अभी भी अटैच हैं, क्या आप अभी भी थ्री डी में फंसे हुए हैं या फिर आप थ्री डी से बाहर निकल चुके हैं। ये आपका टेस्ट है जो ये कंजक्शन आपको लेकर के आ रहा है बेसिकली, क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया वीनस जो है वो एडवाइसर है डीमंस के, राक्षसों के। सो ये मटीरियल वर्ल्ड, ठीक है, basically material world, financial Maya, okay, marriage, family, ये माया की तरफ, इल्यूजन्स की तरफ आपको लेके जाते हैं। ओके, नेक्स्ट है जुपिटर जो कि एडवाइजर है गॉड के, जो कि आपको एक्सपेंशन, अबंडेंस, मोक्ष, धर्म, ओके, धर्मा बेसिकली, अवेकनिंग, इन सब चीज़ों के बारे में, अपनी आत्मा से कनेक्ट करना, ठीक है, ये इन सब चीज़ों के बारे में ज-, बताते हैं। सो एक इल्यूजन की तरफ लेके जाता है और एक एक्चुअली अवेकनिंग की तरफ लेके जाता है। ये दो चीज़ें जब एक साथ आ रही हैं, सो जो डार्क फोर्सेस हैं ये इल्यूजन क्रिएट कर रहे हैं इस समय पे, और इस इल्यूजन की क्रिएट करने की वजह से जो सोल्स हैं वो इस टेस्ट में एक्चुअली पास हो रही हैं, वो पास करके इस अवेकनिंग प्रोसेस से गुजर रही हैं। ये इल्यूजन ही है जो इनको अवेकन कर रहा है actually. Okay, so Jupiter actually गुरु है, ओके, टीचर है। सो ये आपको ये दिखा रहा है, ये टेस्ट दिखाएगा कि क्या आप अभी भी मटेरियल वर्ल्ड में फंसे हुए हैं, क्या आप अभी भी थ्री डी वर्ल्ड में फंसे हुए हैं, ओके, क्या आप अभी भी थ्री डी में हैं, अनअवेकन हैं, या फिर आप एक अवेकन सोल हैं, ओके, या फिर आप जाग चुके हैं, आप अपने मोक्ष के रास्ते पे हैं, आप अपनी सोल की जर्नी को कंप्लीट कर रहे हैं। इस टेस्ट को आपको लिया जाएगा और इस टेस्ट में ही आप अगर ऑफ कोर्स आप पास करेंगे, सो अवेकनिंग आपकी एक नए टाइप की अवेकनिंग होगी, ब्लेसिंग्स होंगी, अपॉर्चुनिटीज होंगी जो आपको दी जाएंगी बेसिकली। और जैसे मैंने आपको बताया कि इस समय पे इन इस कंजक्शन की वजह से एक इल्यूजन क्रिएट किया जाएगा। यही इल्यूजन दो हज़ार बीस में जब सी वायरस आया था तब इन्होंने क्रिएट किया था, ओके, जहाँ पे एक तरीके का टेस्ट था कि आप अभी भी थ्री डी में फंसे हैं, तो जो सोल्स ट्वेंटी ट्वेंटी में इस टेस्ट में पास हुई थी वो अवेकन हुई थी। सो सेम वही कंजक्शन इस समय पे फी आया है और मुझे पता है इस कंजक्शन से ये डार्क फोर्सेस बोलूँ, <laughs> असुरी शक्ति बोलूँ, ओके, ये एक्चुअली हमारी हेल्प ही कर रहे हैं। ये इल्यूजन ही है जिस जो इस ये टेस्ट ही है जो एक्चुअली हमें अवेकन करेगा, मास लेवल पे हमारी अवेकनिंग क्रिएट करेगा, के हमें जगाएगा। सो I hope आपको ये सब समझ में आया हो। ये एनर्जीज बहुत खूबसूरत हैं। अपना ध्यान रखिए, अपने आप से इस समय बहुत ज़्यादा प्यार कीजिए, सेल्फ लव सेल्फ केयर कीजिए, okay. And I am proud of you my soul family. मुझे गर्व है आप सब पे and I love you, okay. मैं आप सबसे प्यार करती हूँ because मुझे गर्व है कि हम सब मिलके इस अर्थ को एक खूबसूरत अर्थ बना रहे हैं, असेंशन करा रहे हैं, खुद को असेंड कर रहे हैं, ओके, अपनी आत्मा से कनेक्ट कर रहे हैं हम। सो, ऐसा मत सोचिएगा इस पूरे लंबे प्रोसेस में आप अकेले हैं, आप अकेले नहीं हैं, ओके, आप अकेले नहीं हैं, यूनिवर्स आपके साथ है, गॉड आपके साथ है, मैं आपके साथ हूँ, आपकी सोल फैमिली आपके साथ है, and I am proud of you. Okay, so अगर आपको फिर भी कुछ ना समझ में आए तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तब तक के लिए sending you lots of love, healing and happy energies to all my soul family. Take care of yourself and I will see you all soon.